हेलो स्टूडेंट्स, तो लेकर आ गया मैं वापस से आपके सामने हमारी सीरीज जिसका नाम है ज्ञान समारोह। और ज्ञान समारोह में आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो आप लोगों के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट और बहुत क्रूशियल है, स्पेशली फॉर droppers. जी हाँ, ड्रॉपर स्टूडेंट्स जिनके पास रिवीजन का टाइम नहीं होता है उनके लिए मैं लेकर आया हूँ बहुत important strategy that is called parallel revision strategy. जी हाँ, आप सभी लोग परेशान होते रहते हैं कि सर हमने एक टॉपिक पढ़ लिया, एक टॉपिक हमने दो महीने पहले पढ़ा था या दो हफ्ते पहले पढ़ा था, एक महीने पहले पढ़ा था, अब उसके बाद तीन चार टॉपिक और हो गए हैं और जब टेस्ट आता है या फिर क्वेश्चंस करने की बात आती है तो हमें वो टॉपिक हम लोग भूल चुके होते हैं, हमें वो याद नहीं होता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि एक ऐसी स्ट्रेटजी जो आपके ऊपर लोड नहीं बढ़ाएगी, वर्कलोड आपके ऊपर नहीं बढ़ाएगी और आपको बहुत हेल्प करेगी साथ साथ रिवीजन करने में, ताकि आपका ये जो इशू है ये इशू क्या हो जाए, रिजॉल्व हो जाए। तो आप स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपसे बात करता हूं कि जनरली स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जब रिवीजन करने का टाइम आता है तो रिवीजन करते हुए टाइम वो क्या करते हैं, नोट्स उठाते हैं, पहले नोट्स को पढ़ेंगे, फिर उसके बाद क्लास में करवाए गए क्वेश्चंस को दोबारा कर लेंगे और उनको लगता है कि उनका रिविजन हो गया है। नहीं, रिवीजन ऐसे नहीं होता है। ये तो आपने क्या कर लिया, वापस से एक क्विक रिव्यू ले लिया है जिससे आपको सिर्फ थ्योरी थ्योरी के ऊपर थोड़े बहुत फॉर्मूले याद हो जाते हैं और आप उनसे खुश हो जाते हैं। जो बेस्ट मेथड होता है रिवाइज करने का वो होता है क्वेश्चन सॉल्व करना। मैं हमेशा एम्फेसाइज करता हूं क्वेश्चन सॉल्व करने पर, क्योंकि आप जब जेई और नीट देने जाएंगे तो वहां पर आपकी क्वेश्चन सॉल्विंग एबिलिटी क्या होनी चाहिए, बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, तभी जाके आप क्या कर सकते हैं, स्कोर कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने डिवाइस किया एक बहुत सिंपल सा तरीका जो आपके हर दिन हर सब्जेक्ट के लिए एक्स्ट्रा मेरे हिसाब से पंद्रह मिनट लेगा, पंद्रह मिनट से ज्यादा टाइम वो आपका नहीं लेगा और वो आपको प्रॉपर रिवीजन करवाएगा पुराने चैप्टर्स का। तो देखो कैसे करना है, जैसे मैं आपके सामने एग्जांपल लेता हूं, आप तो जानते ही हैं भाई हम तो chemistry वाले हैं, तो chemistry वाले chemistry का चैप्टर लेते हैं। तो लेट्स से अभी मैं थर्टीन वाले स्टूडेंट्स के हिसाब से बात कर रहा हूं। लेट्स से हमने पहला चैप्टर पढ़ा था मोल कंसेप्ट, ठीक है, फिर उसके बाद आपने दूसरा चैप्टर पढ़ लिया लिक्विड सोल्यूशन, फिर आपने तीसरा चैप्टर पढ़ लिया लेट्स से सॉलिड स्टेट, और फिर आपने चौथा चैप्टर पढ़ लिया let's say redox reactions. Actually ये हमारे टाइम सेवर कोर्स का आ, वो चल रहा है, है ना, तो वही याद है तो वही चीज़ें काम में ले लेते हैं। और अभी आपका जो चैप्टर चल रहा है लेट्स से वो है केमिकल इक्विलिब्रियम। तो अब ये आपके देखें इस चैप्टर तक अभी आपके चार चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुके हैं। तो जब हम इस चैप्टर पर हैं तो हमें इनके कई कंसेप्ट्स याद रहते ही नहीं है। तो आपको क्या करना है मैं बताता हूं। आपके पास अपना स्टडी मटेरियल होगा, शीट, डीपीपी, क्वेश्चन बैंक, जो भी आप उसे बोलते हो, आप उसे उठाएं, ठीक है। लेट्स से आप केमिकल इक्विलिब्रियम भी पढ़ रहे हैं और आपने फिजिकल chemistry के लिए लेट्स से टाइम निकाला हुआ है दिन का 1.5 आवर, आज के दिन 1.5 आवर पढ़ते हो, हर ऑल्टरनेट डे आप 1.5 आवर फिजिकल chemistry पढ़ते हो। तो जब फिजिकल chemistry पढ़ चुके हो या कंप्लीट कर रहे हो कि आज का हो गया है, तब आपको 15 मिनट और एक्स्ट्रा उसमें ऐड करने हैं। तो जो 15 मिनट आपको इसमें ऐड करने हैं, इस 15 मिनट में आप 5 टू 10 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे।
क्या करेंगे, फाइव टू टेन क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। कहां से? अगर आप चाहें तो आप चैप्टर वाइज रिवीजन लेके चलते हैं, बट उससे भी बेटर तरीका क्या होगा, उससे भी बेटर तरीका ये होगा कि आप ऐसे मोल कंसेप्ट की अपनी शीट उठाएं, है ना। ऐसे टेबल पे एक मोल कंसेप्ट है, इधर लिक्विड है, इधर आपके पास सॉलिड, इधर रेडॉक्स है, ठीक है। अब आप ऐसे खेलोगे, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, सॉलिड की शीट में से एक क्वेश्चन टिक कर दिया, ऐसे ही अस्सी नब्बे पूरे सौ एक किस्म से कर दिया। रेंडमली आपको पांचों शीटों में से एक एक क्वेश्चन उठाना है या दो दो क्वेश्चन उठाना है। तो देखो एक दो तीन चार, चार चैप्टर हैं, फोर इंटू टू, आपने दो दो क्वेश्चन उठाए, तो आज आपको पंद्रह मिनट में ये आठ क्वेश्चंस करने हैं। ध्यान से सुनना, ये आठ क्वेश्चन में से हो सकता है आपसे पांच क्वेश्चंस हो जाएं, तो जो जिन टॉपिक के क्वेश्चन आपसे हो गए दैट मीन्स वो आपको आता है, है ना, आपको उसको रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। ये हो सकता है आपसे चार क्वेश्चन हो, चाहे हो सकता है आपसे दो ही क्वेश्चन हो, दिल छोटा नहीं करने का। क्या करना है, अगर आपसे वो क्वेश्चन नहीं हुए हैं तो आपको उस टॉपिक को, फॉर एग्जांपल लेट्स से मान लो लिक्विड सोल्यूशन से एक क्वेश्चन आपने उठाया और वो क्वेश्चन आ गया पहचानने का कि बताओ इनमें से कौन सा सोल्यूशन पॉजिटिव डिवीजन शो करता है। अब आपको तो आता ही नहीं है, इसलिए आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाए। तो आपको क्या करना है, आपको अपने नोट्स उठाने हैं और आपको उस जगह पर जाना है जहां पर आपको ideal and non ideal solution पढ़ाए गए हैं। अब आपको सिर्फ ये नहीं देखना कि कौन सा पॉजिटिव डिवीजन शो करता है, नहीं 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 नहीं, अब आपको ये पूरा टॉपिक का जो थ्योरी है, एक पेज की, डेढ़ पेज की, आधे पेज की, उसको प्रॉपरली क्या करना है, रिवाइज करना है, क्योंकि वो आपका वीक पार्ट है। देखो पंद्रह मिनट में आपने चार, हर क्वेश्चन जिसमें आप अटके हो उसके साथ आपको यही करना है। सेम स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी है physics के लिए, सेम स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी है मैथ्स के लिए, सेम स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी है बायो के लिए। तो जिस भी सब्जेक्ट को आप पैरेलली रिवाइज करना चाहते हैं, हर दिन उसके पांच से दस क्वेश्चन आप चाहें एक ही चैप्टर के साथ कर सकते हैं, आप चाहे अलग अलग चैप्टर के साथ कर सकते हैं। दूसरी चीज, आपको दूसरा मटेरियल यूज करने की जरूरत नहीं है, उसी मटेरियल को यूज करें जिसको आपने पहले सॉल्व किया हुआ है। तीसरी चीज, जब आप ये काम कर रहे हैं तो उन क्वेश्चंस की एक अलग मार्किंग करें ताकि आप पहचान पाओ कि ये क्वेश्चन मैं पहले रिवीजन में कर चुका हूं, ताकि जब आप अगली बार अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो खेल रहे होंगे तो वो क्वेश्चन नहीं आना चाहिए जो आ चुका है। अगर वो आ गया तो उसको स्किप करो और दूसरा क्वेश्चन चूज कर लो। तो रैंडमली ऐसे आप हर चैप्टर से दो दो क्वेश्चन उठाएं और जिस दिन जिस सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, जिस दिन आप ऑर्गेनिक पढ़ रहे हैं उस दिन ऑर्गेनिक पे फॉर्मूला लगाएं, physics मैथ्स आप रोज पढ़ते हैं तो physics मैथ्स पर रोज आप ये फॉर्मूला लगाएं, रोज आप पुराने चैप्टर के चार से पांच क्वेश्चन उठा के सॉल्व करना शुरू करें। ये ना सोचें कि आपका कब कंप्लीट होगा, नहीं नहीं, टारगेट नहीं है, ये एक छोटा सा टूल है, छोटी सी एक्टिविटी जो आपको हर दिन करनी है। मैं आपको गारंटी देता हूं, मेरे कहने से इसको आप दस दिन करके देखो, दस दिन बाद अगर आपको इन चैप्टर्स में कॉन्फिडेंस नहीं आए तो आप मुझसे बात करना। दस दिन तक अगर आपने इसको फॉलो कर लिया तो ये आपका डेली रूटीन का पार्ट बन जाएगा और आपको एक महीने बाद, दो महीने बाद ये बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि अरे यार मैं वो चैप्टर भूल गया हूँ। चैप्टर भूलने का रीजन होता है कि हम उनको बिल्कुल भी टच नहीं करते हैं। आपको टाइम टू टाइम उनको टच करना होता है, बट टच करने वाला भी नहीं कि आप उनके नोट्स रिवाइज करके बैठ जाओ, नहीं, रेगुलरली आप हर चैप्टर का एक एक क्वेश्चन भी करोगे तो I can assure कि आप इन चैप्टर्स को ना तो कभी भूलोगे और इनसे आने वाले सारे क्वेश्चंस को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को ये स्ट्रैटेजी बहुत हेल्प करने वाली है, आपको स्ट्रैटेजी पसंद भी आएगी, इसे अप्लाई करें। मैं आपको पर्सनल गारंटी दे रहा हूं, इससे बेटर रिवीजन स्ट्रैटेजी आपको नहीं मिल सकती। इस पर जरूर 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 काम करें।